ये है प्लम फ्रूट्स का बड़ा, जो हम लोग ताल का बड़ा बोलते हैं। कैसे बनाती हूँ वही शेयर करते हैं आप लोगों के साथ। अस्सलाम वालेकुम, welcome back Rani's kitchen. कैसे आप लोग? उम्मीद अच्छे होंगे, अल्लाह ताला से ही दुआ करते हैं आप लोग खुश रहे, आबाद रहे। यहाँ पर मैंने ताल का जो रस होता है उसको मैंने ले, ले लिया। जो प्लम फ्रूट्स का पेस्ट होता है उस उसी को मैंने ले लिया पहले से। सॉरी मैंने दिखा नहीं सकती उसको, मैं पहले से ही था मेरे पास ये वाला पेस्ट, इसीलिए। तो यहाँ पर मैंने पेस्ट डाल दिया, जो प्लम फ्रूट्स का पेस्ट है उसको डाल दिया और थोड़ा सा नारियल मैंने डाल दिया। अब यहाँ पर मैं आटा लगा दिया, मतलब आटा दे डाल दिया। थोड़ा सा छान लेती हूँ इसको, अच्छा से मैंने छान लिया और मिक्स कर दिया। नारियल जो नारियल होता है उसको मैंने मिक्सी में थोड़ा सा चला लिया था। तो अब यहाँ पर मैंने चीनी डाल दिया, स्वाद अनुसार नमक डाल दिया, अच्छा से गूँथ लेती हूँ इसको। तो बड़ा साइज़ का होंगे ये, जिस तरह हम लोग बड़ा बन, बनाते हैं ना, कोई भी बड़ा हम लोग जैसे बनाते हैं ऐसे ही हुआ है। देखिए अब मैं दस मिनट के लिए इसको रेस्ट करने देती हूँ। दस मिनट के बाद मैं एक कढ़ाई रख दिया छोटा सा। यहाँ पर मैंने ऑयल डाल दिया, अच्छा से गर्म कर लेती हूँ। अब ये जो पेस्ट मैं बना के मैंने रखा उसको भी थोड़ा सा मैंने हाथ से फिर से गूँथ लिया। अब एक एक करके मैं बड़ा को डाल दूँगी। ये जो प्लाम फ्रूट्स है ना, ये, ये मेरे पास पहले से पेस्ट था, इसलिए मैं आपको प्लाम नहीं दिखा सका, तो इसके लिए सॉरी। शायद आप लोग समझ गए होंगे ये किसका पेस्ट है। हम लोग इसको ताल बोलते हैं, ताल का पेस्ट। तो उलट के पलट के मैं अच्छा से इसको फ्राई कर लेती हूँ। ये चाय के साथ ऐसे भी सुबह शाम के नाश्ते में अच्छा से खा सकती हूँ। हम लोग बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकती हूँ। मैंने इस पर कोई बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा कुछ भी यूज़ नहीं किया। इसको हाथों से मैंने जितना गूँथना था उससे उसी से ये फ्लाफी होंगे, मतलब फूल जाएंगे। देखिए कितना अच्छा प्यारा सा कलर आया है। तो अब मैं एक एक करके निकाल लेती हूँ। बहुत ही प्यारा सा कलर आया है। इसको मीडियम टू लो लो के बीच में रखे इसको फ्राई करना है। देखिए फिर से मैंने दोबारा दूसरा बेच डाल दिया। इसी तरह मैं फ्राई कर ले, लेती हूँ इसको। देखिए मेरा बड़ा बन के रेडी हो गया। ये बंगाली स्टाइल बड़ा है, क्योंकि ये एक ट्रेडिशनल खाना है। हम लोग हमारा यहाँ पर अक्सर ये इसी टाइम इसी सीज़न में ये जो ताल होता है ना इसको मिलता है, इसी टाइम हम बनाते हैं। इसका बहुत ही हर एक किस्म का रेसिपी होता है इसका। मैंने मैं सॉरी मैं दोबारा अगेन सॉरी बोल रही हूँ, क्योंकि मेरे पास वो प्लाम नहीं था, इसलिए मैं दिखा नहीं सकता। पहले से पेस्ट था, इसलिए मैं पे, पेस्ट से बना लिया बड़ा। जो बनाया था घर पर वही मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दिया। कैसे लगा रेसिपी, अच्छा लगा तो like share comment and subscribe करना, दुआ में याद रखना। फिर मिलते हैं नए रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।